सबको नमस्कार पिछले कुछ दिनों में दिल्ली में करोना की स्थिती में काफी सुधार हुआ है संक्रमन दर एक प्रतिशत से भी कम हो गई है डेली जो मौत होती थी उसमें काफी कमी आई है हमें और भी कम करना है इन मौतों को रिकवरी रेट भी काफी सुधार हुआ है रिकवरी रेट काफी ज़्यादा बढ़ गया है जो लोग बिमार हो रहे थे वो अब ठीक हो के घर जा रहे है लेकिन सब लोगों की नजर अब वैक्सिन की तरफ है कि कब वैक्सिन आएगी और कब सब लोगों को करोना से मुक्ति मिलेगी हमने दिल्ली सरकार में वैक्सिन अपने दिल्ली के लोगों को वैक्सिन देने के लिए पूरा इंतजाम कर लिया है दिली सरकार पूरी तरह से तयार है केंदर सरकार से वैक्सिन रिसीव करने के लिए वैक्सिन को स्टोर करने के लिए और लोगों को वैक्सिन लगाने के लिए केंद्र सरकार ने 3 किसम के प्रायरिटी लोगों को लिस्ट बनाई है कि सबसे पहले इन्हें दिया जाएगा वेक्सिन क्योंकि वेक्सिन आएगा एकदम से उसकी प्रॉडक्शन तो इतनी जधाधा प्रॉडक्शन नहीं हो सकती कि सारे देश को एक साथ दिया जा सके सबसे बड़ा प्राइरिटे रिया हेल्थ केर वरकर हमारे डॉक्टर्स हमारे नर्सेज पैरामेडिकल स्टाफ ये जितने लोगे हेल्थ केर वरकर जो हैं उन लोगों को सबसे पहले दिया जाएगा डिल्ली में लग बग ऐसा estimate है कि तीन लाख के करीब हेल्थ केर वरकर्स हैं दूसरा है frontline workers frontline workers हैं जैसे पुलीस वाले हैं जैसे civil defense volunteers हैं जैसे municipal workers हैं इस किसम के लोगों को frontline workers बोला जाता है दिल्ली में उमीद है ऐसे लोगों की संख्या लगबख 6 लाख है और तीसरी category है वो लोग जो की 50 साल से ज्यादा उम्र के हैं या अगर 50 साल से कम उम्र के हैं तो उनको किसी किसम की co-morbidity है कि 50 साल से उम्र तो कम है लेकिन diabetes है या heart की बिमारी है या कोई और ऐसी बिमारी है जिसमें करोना कई बार जान लिवा हो जाता है ऐसे लोगों की संख्या दिल्ली में लगबख 42 लाख है तो 42 लाख और और 6 लाख 48 लाख और 3 लाख healthcare workers 51 लाख लोग दिल्ली में हमारे priority category में आते हैं वो priority category जो केंडर सरकारन डिफाइन की है इन सब लोगों को चिन्नित लगबख कर लिया गया है जो थोड़ा बहुत काम बचा है मुझे उम्मीद है कि अगले एक हफते के अंदर पूरा हो जाए एक आदमी को दो डोज लगेंगी तो 51 लाख लोग मतलब एक करोड़ दो लाख डोज की जरूरत पड़ेगी पहले फेज में इन priority लोगों को वैक्सिन देने के लिए हमारे पास अभी 74 लाख डोज स्टोर करने की कैपैसिटी है cold store की कैपैसिटी है लेकिन इसको बहुत जल्द अगले 57 दिन के अंदर सारात काम बड़ी तेजी से चल रहा है अगले 57 दिन के अंदर maximum एक हफ़ते के अंदर ये कैपैसिटी हमारी बढ़ के एक करोड़ 15 लाख डोज स्टोर करने की कैपैसिटी हो जाएगी तो एक तरह से हमें प्रायरिटी लोगों को वैक्सिन देने के लिए एक करोड़ दो लाख डोज़ की जरूरत है और हमारे पास कुछ दिन में ही एक करोड़ पंद्रा लाख वैक्सिन स्टोर करने की केपैसिटी हो जाएगी तो हमारी वैक्सिन स्टोर करने की केपैसिटी पूरी हो जाएगी इन सब लोगों का रिजिस्टेशन किया जा रहा है जिन जिन लोगों को जो कैटेगरी जो प्रायरिटी कैटेगरी है तो जब वैक्सिन आएगी तो जिन लोगों का रिजिस्टेशन है उन्हीं को वैक्सिन हचना है अपनी वैक्सिन लगाने के लिए तो आपको चिंता करने की जरूर्ट नहीं है सरकार आपको इसके बारे में सुच्चित करेगे दिली के देने के लिए जितनी भी साइट की जरूरत पड़ेगी जितनी भी location के उपर पांच लोगों की team बनेगी तो जितनी भी teams की जरूरत पड़ेगी उन सारी teams को चिन्नित कर लिया गया है उन सारे officers को करमचारियों को चिन्नित कर लिया गया है उन सब की training करवाई जा चुकी है तो एक तरह से सारी तयारियां complete की जा चुकी है कोई उसको side effect हो जाता है कुछ गलत हो जाता है तो उसको तुरंत उसका उसका इलाज करने का भी सारी व्यवस्था कर ली गई है उसके लिए जो specialist की जरूरत है जो doctors की जरूरत है उसकी भी सारी व्यवस्था कर ली गई है कि उसको तुरंत उसके लिए उसका इलाज किया जासे कि अुसको तुरंट उसका ट्रीटमेंट दिया जासे के तो अब हम सब लोग बड़े बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं कि बजल्द ही वैक्षिनज को हमारे देश में भी एप्रूवल मिलेगा और जैसे ही एप्रूवल मिल जाता है तो दिल्ली को जैस इसी वैक्सिन मिलेंगे हम ग्रुप्स को हम वैक्सिन देने के लिए पूरी तरिया तरीके से थियार हैं नमस्क्राइब